नमस्कार मैं हो शिवारी नान स्टॉप तीस खबरों में आपका स्वागत है चुलिए जानते हैं देश और विदेश की प्रमुख खबरें सडक परिवहन मंत्राले ने मोटर विकल एक्ट में संशोधन का प्रस्ताव दिया है जिसमें ट्राइब यूनल्स को 12 महीने का समय मोटर साइकलों को कमर्शिल इस्तेमाल की मानेता और 16-18 वर्ष के युवाओं को 50 सी सी मोटर साइकल चलाने की इजाज़त शामिल है सैक्षुन मंत्री डेविज लैमी ने सुरक्षा को प्रात्मिक्ता बताते हुए सब भी ब्रिटिश नागरिकों से पंजिकरन करने और देश छोड़ने का अगर किया अन्य देशों ने भी अपने नागरिकों को निकालने की योज ना बनाई है सुप्रिम कोच ने तिरुपति लज्डू प्रसाद मामले की जाँच के लिए एक स्वतंत्र एसाइटी का अगठन किया है जिसमें दो सीबी आई अधिकारी दो आंध्रपरदेश पुलिस के अधिकारी और एक एफ एस एस ए आई अधिकारी शामिल होंगे पुर्व मुख्यमंत्री चंद्र बावु नाईजू के द्वारा मिलावट के आरूपों के बाद यह जाँच शुरू की गई कोच ने कहा कि जाँच स्वतंत्र होगी और आवशक्ता होने पर मुकदमा चलाया जाएगा विक बॉस का सीजन 18-6 अक्टोवर से शुरू होने जा रहा है जिसमें सल्मान खान ने एक नया प्रोमो साजा किया है प्रोमो में उन्होंने कहा है कि इस बार घर में टाइम का तांडव देखने को मिलेगा शो में कई बड़े सितारे शामिल होंगे जैसे शिल्पा शिरोड कर निया शर्मा और शहजाद अधामी कंटे स्ट्रिंग्स के प्रोमो पहले ही सोचल मेडिया पर वाइरल होने लगे है केंद्र सरकार्णे युवाओं के लिए पी-एम इंटर्नशिप यूजना शिरू की है जिसमें 12 अक्टुबर से ओनलाइन आवेदन किये जा सकेंगे चुहनीत युवाओं को 5,000 रुपे परतिमाह और 6,000 रुपे एक मुश्ट सहायता मिलेगी युजना का उदेशे 5 वर्षों में एक कडोर युवाओं का स्किल डेवलप्मेंट करना है टर्नशिप 2 दिसमबर से शिडू होगी पातरता 21-24 वर्ष और वार्षिक आए 8,000 रुपे से कम होनी चाहिए तिरुवनंत पूरम हवाई अट्डे पर एर इंडिया एक्स प्रेस की फ्लाइट आई एक्स 549 की इमर्जनसी लैंडिंग कराई गई जब उडान भरने के बाद धुआ निकलने लगा सभी 148 यात्री और चालक दल के सदस्य सुरक्षित हैं एर इंडिया ने एक वैकलपिक विमान की ववस्था की है और घटना की जाच की जाएगी आलिया भत और शरवरी वाग की एस्पाई थ्रिलर फिल्म अलफा की रिलीस डेट 25 दिसमर 2025 को तै की गई है यश्राज फिल्मस ने इंस्टाग्राम पर इसकी घोशना की जिसमें कहा गया है कि दर्शकों को एक्षिन से भरपूर छुटी का आनंद मिलेगा फिल्म का नरदेशन शिव रवैल ने किया है रिशोप पंत आज अपना 27 वा जन्म दिन बना रहे है हाली में उन्होंने बांगलादेश के खिलाफ टेस्ट सीरीज में वापसी की जिसमें पहले मैच में शतक लगाए उवराज सीने सोशल मेडिया पर उन्हें खास अंदाज में बढ़ाई दी उन्होंने लिखा कमबैक किंग को जर्म दिन की शुब कामना एक कड़ी महनत करो और निरर बने रहो आशा है कि आने वाला वर्ष पूर्णता वाला होगा पगवान हमेशा तुमें आशुरवाद दे डिप्रेशन के शुरुआती लक्षनों का पता लगाने के लिए स्टिवन्स इंस्टिशूट ओफ टेक्नोलिजी के शुद करताओं ने दो स्मार्टफून एप विक्सित किये हैं ये आप चहरे और आखों का विश्लेशन करके डिप्रेशन के पहचान कर सकते हैं शुरुआती परिटनामों में 76% सटीकता से डिप्रेशन का पता लगाया जिससे यह एक प्रभावी उपकरन साबित हो रहा है भारत में चीनिय स्मार्टफोन ब्रांड्स जैसे वन प्लस, आई-क्यू, ओ-ओ और पोको की डिमांड बढ़ रही है लेकिन वबारियों के संगठन, CAIT और AIMRA ने इसका विरोज शुरू कर दिया है आरोप है कि इन कंपनियों ने नियमों का उलंगन किया और भारी डिसकाउंट देकर भारती मुबाइल मार्केट को नुकसान पहुचाया है भारत का विवेंस T20 विश्यो कब 2014 में पहला मुकाबला न्यूजिलेंड के खिलाफ आज दुबई में खेलेगी कप्तान हर्मन प्रीत कौर को प्रमोट करके नंबर तीन पर बैटिंग करने का नर्न लिया गया है शेफ आलिवर्मा और अस्मिर्ती मंधाना ओपनिंग कर सकती है जिसे टीम को फायदा हो सकता है रिलाइंस जीओ ने 449 रुपे के प्लान की घोशना की जिसमें यूजर्स को 28 दिनों के लिए रोज 2GB टेली डैटा, अनलिमिटेड कॉलिंग, 100 SMS और अनलिमिटेड 5G डेटा मिलेगा इसके साथ ही 12 OTT आप्स का फ्री सब्सक्रिप्शन भी उपलग्द है जिससे यूजर्स को बड़ा लाव होगा पशिमे एशिया में इरान के इसराइल पर हमले के बात अनाव बढ़िया है पिये मोदी ने सुरक्ष कैबिनेट समीती की बैठाग में अस संकत और भारत पर संभावित प्रभाव पर चर्चा की भारत ने सभिपक्षों से सैयम बरतने और कुटनिती से समस्याओं का समधान करने की अपील की है इसराइल ने भी जबावी कारवाय की धमकी दी है यूजिसीनेट जून सत्रग परिक्षा का परिनाम अभी तक जारी नहीं हुआ है जिसे अभ्यर्थी नाराज है उमिदवारों का कहना है कि इन्टीय ने परिक्षा को पहले रद किया फिर तीन महीने बाद पुनर निर्धारित किया और अब परिनाम में देरी हो रही है सोशल मीडिया पर शातर तनाओ और संतोश व्यक्त कर रहे हैं परिक्षा किस अगस्त से 4 सितंबर 2014 तक आयोजित हुई थी भार्टे क्रकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद से धोनी के एक जबरदस्त फैन गौरब कुमार ने उनसे मिलने के लिए 5350 किलोमेटर साइकल यात्रा के गौरब ने पहले दिल्ली से चनई का 2100 किलोमेटर का सफर किया फिर वापस दिल्ली आकर 1150 किलोमेटर साइकल से राची पहुँचे धोनी से मिलने के लिए उन्हें एक हफते तक इंतिजार करना पड़ा भार्ति वायु सेना प्रमुख एर चीफ मार्शल एपी सी में कहा है कि वायु सेना किसी भी सुरक्षिच चनौतिस ने पचने में सक्षम है उन्होंने एस 400 मिसाइल सिस्टम के उपलवसता पर जोड दिया और बताया कि भारत को आईरन डोम के आवशक्ता नहीं है चीन के बरते सैन ने इंफ्रास्ट्रक्चर पर नजर रखते हुए स्वादेशी हथियार का प्रेनालियों का विकास जरूरी बताया एक उक्चबर को गुविंदा के पैर में गोली लगनी की घचना ने फिल्म इंडस्ट्री में हलचल मशाती थी उन्हें अस्पताल में भर्ती किया गया लेकिन आज उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया है गुविंदा ने अपनी सेहत के लिए सभी को धन्यवाद किया आश्मान भारती योजना के ताथ गूगल के सयोग से स्वास्त कार्ड डिजिटल रूप में गूगल वालेट पर अपलब्ध होगा 2025 से लोग अपनी ABHAID का उप्योग कर मेडिकल रिकॉर्ड साजा कर सकेंगी यह प्रकिरिया तेज होगी जिससे स्वास्त सुविधाओं का लाव गरीब और ग्रामीन परिवारों को आसानी से मिल सकेगा योजना अब 70 साल से उपर के नागरिकों को भी कब्रेज परदान करेगी इसराइल इरान तनाओ के शुलते भारतिय शेर बाजार में गिरावच आई है जिसे मुकेश अमबानी को भारी नुकसान हुआ रिलाइंस इंडोस्ट्रीज के शेर में लगाता तीन दीन गिरावच आई जिसका मार्केट चेप 77,607 करोर रुपे घट गया दूसरी ओर अनी लंबानी की रिलाइंस पावर के शेर में भी गिरावच देखी गई जबकि कमपनी ने 4,199 करोर रुपे जुटाने की मन जूरी दी है साउथ सुपोस्टार रजनिकांत को 30 सितंबर को पेट में दर्द के कारण चिने के अपोलो अस्पताल में भरती किया गया था उन्हें हाट से जूरी समस्या का पता चला जिसे बिना सर्जरी के नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट से ठीक किया गया तीन ओक्टूबर को उन्हें अस्पताल से छुट्टी मिली दिली में मौनसून की वापसी के साथ प्रदूशिन का अस्तर बढ़ने लगा है पिछले 24 घंटों में औसत एक्यूआई 166 दर्ज किया गया जबके आनंद विहार में एक्यूआई 231 और मुंडका में एक्यूआई 273 जैसे उच अस्तर देखे गए पी एम 2.5 का अस्तर डबलू एचो की अनुशन सित सीमा से 5.5 गुना अधिक है पाकिस्तान ने आर्थिक संकट के बीच चीन के हिदों की रक्षा के लिए सश्तर बलो को अतिरित 45 अरब रुपे का बिजट देने का निरने लिया है इस राशी में से 35.4 अरब रुपे सेना और 9.5 अरब रुपे 9 सेना को बिभिन उदेशियों के लिए अवंटित किये जाएंगे फेस्टिब सीजन में इकॉमर्स साइट पर स्मार्फोन खरी देते समयासली और नकली फोन की पहचान करना महत्पूर्ण है IMEI नंबर स्टार हैश 06 हैश डायल करके जाचे और इसे IMEI चेक विबसाइट पर सत्यापित करें ओपरेटिंग सिस्टम और प्री इंस्टॉल्ड अप्स की स्थिती देखे दूर संचार विभा की विबसाइट और 14422 नंबर से भी IMEI की वैधता जाचे आच्छे बाजार में भारी उतार चरहाव देखने को मिला सिंसेक्स शुरुआती कारोबार में 300 अंक गिरकर 182,242.25 पर खुला लेकिन कुछ समय बाद 83,360 के उच अस्तर पर पहुँच गया अंत में सेंसेक्स 703 अंक गिरकर 81,793.16 पर बंद हुआ दर्शाते हुए और स्थिर बाजार की स्थिती तेखारों के मौसा में सोनी की कीमते ओल टाइम हाई पर पहुँच गई है 10 ग्राम सोनी की कीमत 274 रुपे बढ़कर 75,712 रुपे और चानी की कीमत 1,048 रुपे बढ़कर 90,930 रुपे पर टी कीलो हो गई हालांकि सोना वाइदा में 376 रुपे की गिरावचाई जिससे कीमत 76,014 रुपे पर टी 10 ग्राम रहे गई है केंद्र सरकाने मराजी, पाली, प्राकृत, अस्मिया और बांगला को क्लासिक लैंग्वेज के रूप में मानेता दी है जो सेकुली 11 भाष्वा आए अब इस सुची में शामिल हो गई है क्लासिकल लैंग्वेज वे भासाएं हैं जो भारत की प्राचीन सांस्कृती वीरासित को संचोए हुए है मानेता मिलने पर प्राचीन साहिते का डिजिचली करन संरक्षिन और प्रचार किया जाता है अहमदाबाद मुंबई बुलेच ट्रेन प्रोजेक्ट में 12 स्टेशनों का नर्मान स्थानी विशिश्टाओं के आधार पर किया चारा है प्रतेक स्टेशन की जिजाइन शहर की पहचान को दर्शाती है जैसे साबरमती का चरखा, आनंद स्टेशन का दूध और सूरत का हीरा, मुंबई का स्टेशन अंडर ग्राउंड होगा जबकि सभी स्टेशनों में आधुनिक सुविधाएं जैसे वेटिंग लाउंज और शॉप्स शामिल होगी भारत में त्योहारों के शुरुवात के साथ रेलिवे ने ग्रूप एक सी करमचारियों को दिवाली बोनस की घुशना की है 78 दिनों के लिए 18,000 रुपे का वेतन पीलवी के तहट दिया जाएगा यह लाव लगभग 11,72,244 करमचारियों को मिलेगा जिसके लिए सरकार ने 2028 करोड रुपे आवंटित किये हैं या प्रोचाहान करमचारियों को बहतर प्रदोशन के लिए प्रेरीद करेगा मेटा के सीओ मार्क जुकरवर्ग ने जिफ बेजोस को पीछे छोड़ कर दुनिया के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति बन गया है उनकी संपत्ती 206.2 बिलियन डॉलर है 2024 में जुकरवक की संपत्ती में 78 बिलियन डॉलर के विधी हुई जो मेटा के प्रदोर्शन और AI निवेश पर आधारित है कंपनी ने हाल ही में ओरियन AR ग्लास भी लॉंच किया है वितमंत्री निर्मला सीदारमन ने कहा कि सरकार के प्रयासों से अगले कुछ वर्षों में प्रतिविक्ति आए दोगुनी होगी जिससे आम आदमी का जीवन अस्तर सुधारने में मदद मिलेगा उन्होंने अवसा मानता में कमी का उलेख करते हुए गिनी गुनांक के सुधार की बायत की 247 तक विक्सित देशों के समान विश्यस्ताओं के साथ भारत का नया यूग विक्सित होगा इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर आज का सवाल है कि आपके ख्षेत्र में किस कमपनी के सिम कार्ड का नेटवर्क बहतरीन काम करता है अपना जवाह में कॉमेंट सेक्ष में लिकर जरूर बता है आज के लिए बस इतना ही धन्यबाद